फर्जी लोन ऐप द्वारा लोन देकर अधिक ब्याज वसूलने व ब्लैकमेल कर पैसा ऐंठने वाले गिरोह को क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर पर्दाफाश कर दिया है। बताया गया है कि आरोपी फर्जी लोन ऐप द्वारा लोन देकर ब्लैकमेल करते थे। आरोपियों द्वारा जीरो प्रतिशत ब्याज के नाम पर चालीस प्रतिशत तक ब्याज वसूला जाता था। इसी के साथ ही ऐप में पचास हजार के लोन के नाम पर बीस हजार प्रोसेसिंग फीस काट कर तीस हजार रुपये दिए जाते थे। इसी के साथ ही पैसों से संबंधित इस ऐप में कई झोल चलते रहते थे, लेकिन अब इस गिरोह का पर्दाफाश हो चुका है। क्राइम ब्रांच ने सभी आरोपियों को मुंबई से गिरफ्तार कर लिया है।
क्राइम ब्रांच के पास कुछ दिन पहले एक ये शिकायत आई थी जिसमें एक फरियादी ने बताया था कि एक ऑनलाइन लोन ऐप के माध्यम से उसने कुछ लोन लिया था और जिसके रीपेमेंट में उसने काफ़ी बड़ा अमाउंट पेमेंट करने के बाद भी उसको बार बार अलग अलग नंबरों से धमकियां आ रही हैं, उसको परेशान किया जा रहा है, उसकी फ़ोटोज़ को मॉर्फ किया जा रहा है। इस संबंध में एक क्राइम ब्रांच में इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई और हमारी टीम ने इसमें मुंबई से तीन आरोपियों को पकड़ा है। वहाँ पर पहुँचने के बाद, मुंबई पहुँचने के बाद ये एक सिस्टम हम लोग को समझ में आया कि इस तरह के लोन ऐप्स के पीछे दो तरह के सिस्टम काम कर रहे होते हैं। एक तो जो अकाउंट्स होते हैं जिनमें पैसे जाते हैं वो एक सिस्टम अलग है, वो एक अलग रिजीम है। दूसरा सिस्टम होता है जो फ़ोन कॉल्स के माध्यम से लोगों को परेशान करते हैं और उनसे वसूली करवाते हैं। इस मामले में जो फिलहाल अपने पास तीन आरोपी पकड़े गए हैं, ये तीनों नवी मुंबई के हैं। वहाँ पर ये लोग फरियादी को फ़ोन करके परेशान करने के नाम पर जो हमें नंबर प्राप्त हुआ था उसमें गिरफ्तार किए गए हैं। इसके अलावा जो पैसे ट्रांसफ़र हुए हैं उनमें अभी फ़िलहाल अपनी जो अपनी इन्वेस्टिगेशन में करीब चार सौ छियासी ट्रांजैक्शंस ऐसे हैं जो कि फरियादी ने रीपे किए हैं। वो बहुत सारे अलग अलग अकाउंट्स में पैसे गए हुए हैं जिनकी इन्वेस्टिगेशन में थोड़ा टाइम लगेगा। तो मनी ट्रेल को हम लोग अलग से अभी अलग से फॉलो कर रहे हैं कि वो पैसे करीब चौदह लाख रुपए जो हैं वो कहाँ गए हैं, किन अकाउंट्स में गए हैं और उन अकाउंट से और कहाँ कहाँ उस पैसे को ट्रांसफ़र किया गया है। ये जो तीन आरोपी पकड़े गए हैं ये कॉल सेंटर के माध्यम से जो इस तरह के लोन ऐप में लोन लेने वालों को धमकाते थे और उनकी फ़ोटोज़ को मॉर्फ करवा के उसके बदले ब्लैकमेल करके उनसे अधिक से अधिक पैसे वसूलते थे।